आइए जानते हैं आज की कुछ अंतर्राष्ट्रीय खबरों को। पहले एक नजर आज की हेडलाइंस पर। जम्मू कश्मीर में दो आतंकी हमले, अनंतनाग में टूरिस्ट कपल को मारी गोली, शोपियां में बीजेपी नेता की हत्या। राघव चड्ढा, आतिशी और सौरभ भारद्वाज भी भेजे जाएँगे जेल, आज बीजेपी ऑफिस पहुंचेंगे सीएम केजरीवाल। पांचवें चरण में यूपी की चौदह सीटों पर कल मतदान, राहुल स्मृति राजनाथ की प्रतिष्ठा दांव पर। 40 करोड़ कैश मिला, अभी भी गिनती पूरी नहीं, जूता कारोबारी के यहां अकूत दौलत देखकर आईटी अफसर भी हैरान। किर्गिस्तान में तीन पाकिस्तानी छात्रों की लिंचिंग के बाद सहमे स्टूडेंट, लाहौर पहुंचा 180 छात्रों का पहला बैच। जेडीएस सांसद प्रज्वल रेवन्ना के खिलाफ अरेस्ट वारंट जारी, यौन शोषण के आरोपों से घिरे हैं एनडीए उम्मीदवार। अफगानिस्तान में बाढ़ और बारिश से फिर तबाही, 50 लोगों की मौत। दारा सिंह का चेला है मैं, चंदू चैंपियन ने जीता दिल। तीन घंटे ऑपरेशन थिएटर में थी राखी सावंत, निकला बड़ा ट्यूमर, पूर्व पति रितेश ने कहा अभी तक होश नहीं आया। और पानी उड़ाकर प्लेऑफ का जश्न, आधी रात सड़क पर उतरा पूरा बेंगलुरु। जम्मू कश्मीर के अनंतनाग और शोपियां में दो अलग अलग फायरिंग की घटनाएँ सामने आई है। शोपियां के हीरापुर इलाके में आतंकियों ने बीजेपी नेता और पूर्व सरपंच एजाज अहमद पर फायरिंग की थी। उन्हें गंभीर हालत में अस्पताल ले जाया गया था, जहां बताया जा रहा है कि उनकी मौत हो गई है। वहीं अनंतनाग के पहलगाम इलाके में राजस्थान के एक कपल को गोली मारी गई है। बताया जा रहा है कि आतंकियों ने पहलगाम में एक टूरिस्ट कैंप को निशाना बनाया था, जहां जयपुर के एक कपल फरहा और तबरेज को गोली लगी है। दोनों को अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया है। जानकारी के मुताबिक दोनों पति पत्नी को गंभीर हालत में अस्पताल में एडमिट कराया गया, जहां उनका इलाज चल रहा है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने शनिवार को कहा है कि वह और आम आदमी पार्टी के नेता रविवार को बीजेपी ऑफिस जाएँगे ताकि प्रधानमंत्री जिसे चाहे उसे जेल भेज सके। उन्होंने अपनी पार्टी के सांसद स्वाति मालीवाल पर कथित हमले के सिलसिले में अपने सहयोगी विभव कुमार की गिरफ्तारी के कुछ घंटे बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में दावा किया है कि बीजेपी कह रही है कि वह हाल ही में ब्रिटेन से लौटे आप सांसद राघव चड्ढा और दिल्ली के मंत्रियों आतिशी और सौरभ भारद्वाज को भी जेल भेजेंगे। आपके राष्ट्रीय संयोजक केजरीवाल ने कहा है कि उनके नेताओं को जेल भेजकर उनकी पार्टी को कुचला नहीं जा सकता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन और संजय सिंह जैसे आप नेताओं को जेल भेजने का खेल खेलने का आरोप लगाते हुए उन्होंने कहा कि मैं अपने सभी बड़े नेताओं, विधायकों और सांसदों के साथ आज दोपहर 12 बजे बीजेपी मुख्यालय आ रहा हूं, जिसे भी जेल में डालना हो एक ही बार में डाल दीजिए। चुनावी चक्रव्यूह का पांचवा द्वार बेहद खास है। कल 20 मई को होने वाली परीक्षा पर पूरे देश की नजर होगी। इस चरण में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, महिला कल्याण मंत्री स्मृति जुबिन ईरानी, केंद्रीय शहरी विकास राज्य मंत्री कौशल किशोर के रण कौशल का इम्तिहान होने जा रहा है। राहुल गांधी की भी परीक्षा होगी। 2019 की बात करें तो पांचवें चरण की 14 सीटों में से रायबरेली को छोड़कर बाकी सभी पर भगवा परचम फहराया था। कांग्रेस का अमेठी का किला भी केंद्रीय मंत्री स्मृति जुबिन ईरानी ने दरका दिया था। इसलिए सबसे बड़ी परीक्षा भाजपा की होनी है। सबकी नजर फैजाबाद सीट पर ही होगी, क्योंकि अयोध्या इसी क्षेत्र में आता है। राम मंदिर बनाने के बाद यहां पहला चुनाव है। ऐसे में यहां से निकले जनादेश का असर दूर तक जाएगा। चुनावी चक्रव्यूह कैसा सजा है? रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भाजपा से तीसरी बार मैदान में है। वहीं सपा ने अपने जुझारू विधायक रविदास महतो को मैदान में उतारा है। उत्तर प्रदेश के आगरा में इनकम टैक्स विभाग ने बड़ी कार्रवाई की है। यहां तीन जूता व्यापारियों के ठिकानों पर छापेमारी की गई, जिसमें बेहिसाब संपत्ति मिली है। आधिकारिक सूत्रों का कहना है कि अभी तक 40 करोड़ की नकदी मिली है, बाकी कैश को गिना जा रहा है। जानकारी के अनुसार छापेमारी के दौरान जूता व्यवसायी के घर पर नोटों का ढेर मिला है। इनमें 500 के नोट है। यहाँ कैश कितना है इसकी अभी गिनती की जा रही है। आयकर विभाग ने नोटों को गिनने के लिए बैंक के अफसरों और कर्मचारियों को जिम्मेदारी सौंपी है। अभी तक 40 करोड़ रुपए की काउंटिंग की जा चुकी है, जिनका कोई हिसाब किताब नहीं है। बाकी राशि को गिना जा रहा है। इतनी भारी मात्रा में मिले नोट गिनते गिनते अधिकारी और कर्मचारी थक गए हैं। किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक में विदेशी और स्थानीय छात्रों के बीच हिंसक झड़प हो गई है। हालात इतने खराब हो गए कि अब तक पाकिस्तान के तीन छात्रों की लीचिंग की बात की भी सामने आई है। इस बीच पाकिस्तानी छात्रों का पहला बैच किर्गिस्तान से लाहौर पहुंच चुका है। इस बैच में 180 छात्र हैं। पाकिस्तानी छात्रों को स्पेशल फ्लाइट के ए फाइव सेवन वन से लाहौर लाया गया। पाकिस्तान के मंत्री ने लाहौर में छात्रों को रिसीव किया है। बता दें कि पाकिस्तानी मीडिया में चल रही रिपोर्ट्स के मुताबिक बिश्केक में हुई घटना में तीन पाकिस्तानी छात्रों की मौत हो चुकी है। किर्गिस्तानी मीडिया के मुताबिक तेरह मई को किर्गिज छात्रों और मिस्र के मेडिकल छात्रों के बीच लड़ाई का एक वीडियो इंटरनेट पर शेयर होने के बाद इस मामले ने और तूल पकड़ लिया और स्थानीय छात्रों ने विदेशी स्टूडेंट्स को निशाना बनाना शुरू कर दिया।
कर्नाटक में जेडीएस सांसद और बीजेपी की अगुवाई वाली एनडीए के उम्मीदवार प्रज्वल रेवन्ना के खिलाफ अरेस्ट वारंट जारी किया गया है। वह सैकड़ों महिलाओं के यौन शोषण के आरोप में घिरे हैं, लेकिन लापता चल रहे हैं। एसआईटी मामले की जांच कर रही है, जिसने रेवन्ना के खिलाफ अरेस्ट वारंट जारी करने के संबंध में कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था। यौन शोषण के आरोपों पर जेडीएस सुप्रीमो एचडी देवेगौड़ा ने भी अपनी चुप्पी तोड़ी है। शनिवार को उन्होंने कहा है कि अगर उनका पोता दोषी पाया जाता है तो उसके खिलाफ की जाने वाली कार्रवाई पर उन्हें कोई आपत्ति नहीं होगी। उन्होंने अपने बेटे एच डी रेवन्ना के खिलाफ भी चल रहे मामले पर टिप्पणी की और कहा कि उनके खिलाफ केस बनाए गए थे, लेकिन उन्होंने आगे टिप्पणी करने से परहेज किया। इन दिनों अफगानिस्तान में बाढ़ और भारी बारिश ने तबाही मचा रखी है। तालिबान के एक अधिकारी ने शनिवार को कहा है कि मध्य अफगानिस्तान में बारिश और बाढ़ की ताजा स्थिति के बाद कम से कम 50 लोग मारे गए हैं। रॉयटर्स के मुताबिक अफगानिस्तान के घोर प्रांत के सूचना विभाग के प्रमुख मावलवी अब्दुल हई जेई ने बताया है कि शुक्रवार से शुरू हुए बारिश के कारण कितने लोग घायल हुए हैं, जिसकी कोई जानकारी नहीं है, क्योंकि क्षेत्र की कई प्रमुख सड़कें भी कट गई हैं। जमई ने कहा है कि प्रांत की राजधानी फिरोज कोह में 2000 घर पूरी तरीके से टूट गए हैं और 4000 घर आंशिक रूप से क्षतिग्रस्त हो गए हैं, जबकि 2000 से ज्यादा दुकानें तबाह हो गई हैं। अधिकारियों ने रविवार को कहा है कि पिछले हफ्ते भारी बारिश के कारण अचानक आई बाढ़ ने उत्तरी अफगानिस्तान के गांवों को तबाह कर दिया, जिसमें 315 लोगों की मौत हो गई और 1600 से अधिक लोग घायल हो गए। Kartik Aaryan starrer film Chandu Champion को लेकर चर्चा का माहौल गरमाया हुआ है। ऐसे में मेकर्स द्वारा लगातार तीन अलग अलग पोस्टर्स की रिलीज ने दर्शकों को काफी उत्साहित कर दिया है। फर्स्ट पोस्टर के बाद से ही फैंस ग्वालियर में ट्रेलर लॉन्च का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। पोस्टर्स में फिल्म के अलग अलग पहलू दिखाए गए हैं, जिससे सभी को अंदाजा हो गया है कि फिल्म में क्या होने वाला है। साथ ही फिल्म में कार्तिक आर्यन की रेंज और जबरदस्त ट्रांसफॉर्मेशन को भी दिखाया गया है। ट्रेलर बेहद जबरदस्त है और यह कहना होगा कि यह देश भर के दर्शकों की उम्मीदों पर खड़ा उतरा है। ट्रेलर देखने के बाद दर्शकों के लिए इसकी रिलीज का इंतजार करना मुश्किल हो गया है। ट्रेलर इमोशनल एक्शन और अब तक के सबसे बड़े वॉर सीक्वेंस की झलक दिखाती है। साथ ही कभी हार न मानने वाले एक व्यक्ति की प्रेरणादायक यात्रा के साथ साथ कुछ दिल को छू लेने वाले पलों से रूबरू करवाती है। ट्रेलर लोगों के रोंगटे खड़े कर रहा है। वे कार्तिक आर्यन की एक्टिंग से काफी प्रभावित हैं। लोग कमेंट करके फिल्म को बेस्ट हिट बता रहे हैं।
टीवी की ड्रामा क्वीन कही जाने वाली राखी सावंत इन दिनों मुश्किल वक्त से गुजर रही हैं। बीते दिनों हालात बिगड़ने पर उन्हें मुंबई के हॉस्पिटल में इमरजेंसी में एडमिट कराया गया था, जिसके बाद पता चला कि उनके गर्भाशय में ट्यूमर है और उसे सर्जरी करके निकालना पड़ेगा। अब राखी की सर्जरी हो चुकी है और उनके पूर्व पति रितेश ने बताया है कि ऑपरेशन सक्सेसफुल रहा, पर राखी को अभी तक होश नहीं आया है। बीते मंगलवार की रात इंटरनेट पर हलचल मच गई थी जब अस्पताल में राखी सावंत की तस्वीरें Social Media पर वायरल हुई थी। इसके बाद खबर आई कि राखी के गर्भाशय में ट्यूमर है। शनिवार को उनकी सर्जरी हुई थी। अब फेमस पेपराजी हैंडल ने इंस्टाग्राम पर रितेश का वीडियो शेयर किया है, जिसमें वो कह रहे हैं कि अभी राखी जी की सेहत काफी अच्छी है, मेन सर्जरी सफल रही। इंडियन प्रीमियर लीग में ऐसा कभी नहीं हुआ है कि कोई टीम सीजन के लीग चरण में अपने पहले आठ मैचों में से सात हार गई हो और फिर भी प्लेऑफ में जगह पक्की कर ले। लेकिन रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने शनिवार को वो इतिहास रच दिया जब उन्होंने चेन्नई सुपर किंग्स की पार्टी खराब कर दी और उसके बाद बेंगलुरु की सड़कों पर जो दृश्य सामने आया उससे पता चला कि स्थानीय फैंस के लिए इस जीत के क्या मायने थे। आधी रात पूरा बेंगलुरु सड़क शहरों पूरा बेंगलुरु शहर सड़कों पर उतर आया था। जमकर जश्न मना टीम बस के पीछे पीछे कई किलोमीटर तक फैंस का हुजूम था। लोग अपने फेवरेट क्रिकेटर्स की एक झलक पाने को बेकरार थे। कोई बस की छत पर खड़े होकर डांस कर रहा था तो कोई नीचे सड़कों की भीड़ अपने अपने तरीके से इस जीत को सेलिब्रेट कर रही थी। सिर्फ बेंगलुरु ही नहीं बल्कि कर्नाटक के अलग अलग शहरों से जश्न की तस्वीरें सामने आ रही हैं।